हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। और सुबह का टाइम है, दिन है आज शुक्रवार का, तारीख है आज बीस नवंबर। <clears throat> और कल यानी परसों हमारे आई थी बुआ जी भात नोतने के लिए, और कल मैं चली गई थी शाम के टाइम। तो हम करते हैं चलो अपने ब्लॉग की शुरुआत यहीं से, और हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहे। और फिर जाएंगे ये कोल्लू में गुड़ बनवाने के लिए, और फिर जाएंगे शाम के टाइम यानी कि वो मुंजी खुटवाने के लिए। जब वहाँ से आ जाएंगे कोल्लू में से, जब टाइम लगेगा तभी चले जाएंगे। तो चलिए दिखाएंगे हम आपको कि किस तरीके से गुड़ बनाया जाता है और चावल कैसे खोटे जाते हैं यानी कि। और देखिए मेरी तबीयत हो रही है ख़राब, और मैंने दवाई भी लाई थी शामली से जाकर, और आज ही गई थी। और देखिए मैंने जर्सी वगैरह सभी पहन के रखी है, गर्म कुर्ती पहन रखी है और जर्सी पहन रखी है। और फिर भी पता नहीं जब मौसम चेंज होता है तो थोड़ी तबीयत ख़राब हो ही जाती है, जैसे कि सर्दी लगती है जब, यानी कि सर्दी आती है जब भी और सर्दी जाती है उस टाइम भी तबीयत तो सभी की ख़राब हो ही जाती है। और <clears throat> फिर भी थोड़ा हल्का हल्का अच्छा लग रहा है मुझे। और आवाज़ तो मेरी ऐसी है और गला भी बैठ ही रहा है, हल्का आवाज़ आपको इतनी अच्छी नहीं आएगी आज। तो चलिए दिखाएंगे हम आपको कि किस तरीके से होते हैं गांव में काम, यानी गुड़ वगैरह बनने। और शक्कर तो नहीं लाएंगे हम बनवा के, शक्कर लाएंगे हम बाद में बनवा कर, और चावल और गुड़ लाएंगे। मुंजी हमारी सूख चुकी थी तो हम पापा बोलने लगे कि चलो मुंजी खुटवा कर ले आते हैं। और पापा, चाचा जी और ये जाएंगे कोल्लू में भी इसी तरीके से जाएंगे, और मुंजी खुटवाने भी चाचा जी ही जाएंगे, पापा जाएंगे और ये जाएंगे। तो दो चार पांच कट्टे हैं मुंजी के, उन्हें खुटवा कर लेकर आएंगे। तो चलिए करते हैं शुरुआत। और ये आ गए थे कोल्लू में। ये देखिए किस तरीके से गुड़ बनाया जाता है। हम शुरू से लेकर आखिरी तक दिखाएंगे आपको। जैसे जहाँ पर गन्ने डाले जाते हैं और गन्नों की पिसाई होती है, यानी कि रस निकलता है। तो देखिए यहाँ पर कोल्लू के जो अंजन है उसमें रस यानी गन्नों को लगाया जा रहा है और रस निकल रहा है, पाइप के थ्रू जा रहा है नीचे। और ये जो Khoi वो बोलते हैं हम इसे, गन्ने की सूखी हुई होती है जो Khoi, इसे Khoi को अलग रख देते हैं और फैला देते हैं सूखने, और ये बहुत उसमें काम आती है। और यहाँ पर चल रही है रस को पकाने की तैयारी। और देखिए पहला होता है, दूसरा होता है, तीसरा होता है, चौथा होता है, इस तरीके से होता है। और सबसे पहले आता है इस वाले उसमें यानी कुएं से में, और दूसरा, तीसरा, चौथा, चार स्टेप होते हैं इसके। और जब सबसे गाढ़ा हो जाता है वो इस तरीके से हो जाता है, सबसे लास्ट में जहाँ पर ये मुखुसा रखा हुआ है, और उसके बाद डाला जाता है ये इसमें, यानी कि प्लेट सी बनाई हुई है गोल गोल सी, इसमें वो रखा जाता है। और थोड़ा थोड़ा करके जिस तरह डाल रहे हैं इसी तरीके से डाला जाता है। और ये देखिए आधा जब थोड़ा पतला होगा उसमें से मलाई यानी कि मली भी उतारी जाती है जो काला काला होता है। और आपको पता ही है कि गन्ने का रस काला होता है और पकने के बाद गुड़ किस तरीके से बन जाता है।
ये देखिए इन्होंने राला सा था, ये इस प्लेट सी पे रख दिया था और ये ठंडा होकर जम चुका है और इसकी छोटी छोटी यानी कि वो बना देंगे गोल गोल से, जिससे कि उसे हम थपली बोलते हैं, गुड़ की थपली, और इस तरीके से बना देंगे। और देखिए पापा ने और चाचा जी ने गुड़ बनवा लिया था और ये सूख ठंडा भी हो चुका है हल्का हल्का, यानी कि जम चुका है। और फिर चाचा जी से भर रहे हैं टप में और कुछ लेकर आए हैं कट्टे में। और गरम गरम गुड़ खाने का मज़ा ही बहुत आता है और इतना टेस्टी लगता है कि कुछ पूछो ही मत, हर मिठाई फैल होती है इस देसी मिठाई के सामने। और हमारे घर में गुड़ शक्कर बहुत ज़्यादा पसंद है, शक्कर का तो हम दूध पीते हैं। अब हम शक्कर भी बनवा कर ले आएंगे, बाद में जाएंगे शक्कर बनवाने के लिए। आज गुड़ बनवाया है और शक्कर का सिर्फ हम चाय भी बना लेते हैं। चाय अगर किसी ने नहीं पी हो शक्कर की चाय तो पी कर देखना कितनी टेस्टी लगती है चाय, चीनी की चाय भी फैल है उसी के आगे। तो ये देखिए किस तरीके से मोटर वगैरह जुगाड़ हो रखा है, अंजन से इस तरीके पट्टा लगाया गया हुआ है और इधर भी लगाया हुआ है, बहुत बड़ा पट्टा लगाया हुआ है। और देखिए हमारा गुड़ सभी बन के हो चुका है तैयार और ये सूख रही है इस पे थपले और कुछ बनवा लिया है और कुछ वो आप इसमें कुछ भी डाल सकते हो, मूंगफली वगैरह, बादाम वगैरह, गोले वगैरह ये डाल सकते हो। और हमने डाली है इसमें मूंगफली और गोले, और दिखाएंगे हम आपको कि क्या क्या डालते हैं इसमें, क्या क्या नहीं। और ट्राली में रख लिया है गुड़ बनवा कर, देखिए पीछे रखा हुआ है इनके। और बहुत ही ज़्यादा शोर शराबा हो रहा था वहाँ पर, तो इसलिए वहाँ पर यानी कि बोल नहीं सके, तो इसलिए वैसे ही वीडियो बनाकर ले आए थे। और हम जहाँ पर हमारा खेत है वहीं पर कोल्हू है थोड़ी सी दूर में कोई, तो ये खेत में भी आ गए थे थोड़ी सी देर। अमरूद के पेड़ पर कितने अमरूद लगे हुए हैं। और ये हमारा जो अमरूद का पेड़ है ये बारह मासी का होता है, यानी कि पूरे साल के साल इस पे अमरूद आ रहे हैं। और ये देखिए कितने सारे अमरूद आ रहे हैं और पूरे सीजन के सीजन ये हरा भरा रहता है पेड़। एक यही पेड़ होता है जिसके पत्ते वगैरह नहीं झड़ते और लिपस्टिक का पेड़ होता है, वरना और भी पेड़ होते हैं ऐसे तो हमें तो यही पता है कि इनके पेड़ के पत्ते नहीं झड़ते। तो देखिए कितने सारे अमरूद लगे हुए हैं और कच्चे पक्के लगे हुए हैं, और जो लगे थे पके पके से मैं तोड़ कर लेकर आए थे घर ये, और काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। देखिए कितने मोटे मोटे अमरूद। और हम आपको दिखाते हैं, हर बार दिखाते हैं कि घर में जो भी फसल होती है सब दिखाते हैं। और खुद की यानी खुद के जो पेड़ होते हैं घर में लगाना अमरूद के, और उनके तो अमरूद अलग ही टेस्ट आता है खाने में। तो चलिए फिर जाएंगे मुंजी खुटवाने के लिए और घर आकर खाना वाना खाकर फिर मुंजी खुटवाने के लिए जाएंगे। और मुंजी भी हमारे गांव में खुटती है। और देखिए ये आ गए थे मुंजी खुटवाने के लिए, यानी कि जो मुंजी की पिसाई होती है वो। और तो यहाँ पर पैसे नहीं लिए जाते, सिर्फ जो कम होती है यानी कि इसके ऊपर का जो वो होता है तूड़ा सा होता है कुबाड़ा, उस उस पर खोड़ देते हैं और चावल हमें मिल जाते हैं। और जो ऊपर की कम होती है वो ये सब रख लेते हैं।
तो ये देखिए किस तरीके से खुट रहे हैं चावल। और चाचा जी, पापा जी और ये गए थे ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर, शायद बुग्गी लेकर गए थे और गांव में था बुग्गी लेकर चले गए थे, झोटा बुग्गी। तो यहाँ पर पिस रहा है इस तरीके से। और एक मशीन में हमारे चावल निकल रहे हैं, एक में किसी और के, दो मशीन सी है ये। और एक से ही चलाया जा रहा है पट्टा एक ट्रैक्टर से। वो देखिए पीछे ट्रैक्टर खड़ा हुआ है और कोई और भी निकलवा रही है, मैंने मुंजी खुटवा रही है। और ये साफ हो चुके हैं और इसे भर के रख देंगे। और इतनी कम वगैरह नहीं आती है क्योंकि पंखा भी लगा हुआ है इन्होंने, जो पंखा लगाते हैं और एकदम से सारा यानी कि पिछुड़ जाता है बहुत अच्छी तरीके से और अच्छा होता है। पहले इसमें खोटेंगे और फिर दूसरे वाले में खोटेंगे। मुझे तो ऐसा लग रहा था कि कोई और कुटवा रहा है, लेकिन दूसरे वाले में भी खोटे जाते हैं। ये दिखाएंगे हम आगे आपको किस तरीके से खोट रहे हैं। ये देखिए ये साफ होकर कैसे आ रहे हैं चावल। थोड़ा हल्का ही साफ करने पड़ते हैं। इस पंखे से जो कुबाड़ा है पीछे चला जाएगा उड़ के और साफ साफ चावल आ जाएंगे। ये किस तरीके से किया जा रहा है। और मैंने भी पहली बार देखा है ऐसे खुटते हुए, क्योंकि कौन जाता है, लेडीज़ वगैरह तो नहीं जाती कोई भी ऐसे ऐसे काम करने, और देखती भी नहीं क्योंकि दूर जाते हैं कुटवाने के लिए। और बहुत अच्छा लगा मुझे देखकर। और ये कम्मू है जो इकट्ठी कर लेते हैं ये और फिर बिक जाती है और काफ़ी महंगी जाती है ये कम्मू, यानी कि जैसे घोड़े वगैरह होते हैं ये, ये सब खा लेते हैं ऐसे, और उनके खाने में बहुत यूज होती है ये। तो चलिए फिर आगे आएंगे घर, और फिर तो घर के पता ही है आपको कितने सारे काम होते हैं, मुझे करने हैं काम। और वीडियो में तो नहीं दिखाएंगे हम आपको कि घर में क्या क्या काम है। और ये है किनकी, यानी कि टूटे टूटे चावल होते हैं जो वो अलग निकल जाते हैं, और जो साबुत साबुत चावल होते हैं वो अलग निकल जाते हैं। तो ये देखिए साबुत साबुत चावल अलग निकल रहे हैं कट्टे में, टूटे टूटे हैं जो वे अलग निकल रहे हैं, क्योंकि टूट भी जाते हैं। ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ ऐसे ही बनते हैं, यानी कि साबुत साबुत निकलते हैं, टूटते भी आधे। और जो टूटे हुए चावल है उन्हें हम साफ करके खिचड़ी वगैरह में यूज कर लेंगे, क्योंकि खिचड़ी भी बहुत अच्छी लगती है नए चावलों की खिचड़ी, तो खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो चलिए चलते हैं आगे। तो ये देखिए कितने अच्छी खुट चुके हैं चावल। और ये देखिए चाचा जी ने दूसरे वाले पलड़े में डाल दिया, यानी मशीन में डाल दिया है। और अब इस तसले में निकल रहा है, तसले तसले से डालते रहते हैं। तो ये था आज का हमारा छोटा सा व्लॉग। कमेंट करके ज़रूर बताना कि गांव की जो लाइफ है होती है वो कैसी होती है, आपको अच्छी लगती है नहीं लगती है। हमें तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो चलिए चलते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।